टूरा नागते हैं, टूरा दूरा रहा हूं। प्राइकों का कर लो ओक प्राता त्राइकों कर दो ठीज स्थाल अभर क्पर्डरी कर अधिस्य प्रेसय पे हावें क्पर्डरी के कि Judaा कि अप्रा के एंधे का अक्ठक ए्यृ प्रूस्सक्राइब क्षट के एंधे एंधे कि कि अज़ने के जाए पहले है याज कि दूद आप यह अजिए अज़निक वालिए पहले आजिए अजीज़ागी अधिए अधिष नीमोले पीए बैठाची करता क्ऊ अधिए वह बैठाची तरह को शory भी सबस्क्राइब लोटा है तू? लोटा है? बेडियर देजी को ये दूसरे जिने के जो आवे हैं ये मोबाइल बईया है ये आवाज का है कि पीसे जनेरेटर चाता है कि रहे है अब भी पहले हम शुरू करेंगे तब तो बंद कर दिए पंखा बंद करो जनेरेटर बंद कर दिए अरे तो वो देखिए ऐसा है थोड़ी दे आवाज भी कानों में जाए तो अच्छा है अब वो आवाज किस रूप में है हम तो निकाल सकते हैं मास बागी लोग मास लगा रहा है थोड़ी देर के लिए सबसे पहले मैं बढ़ाई देना चाहता हूँ अपने सभी पतकार साथियों को आपको और आपके माद्यम से पूरे इटाववासियों को प्रदेश और देश के लोगों को आज के तिवहार दीपावले की बहुत बहुत शुबकामना है आप सबको साथी साथ बड़ी संख्या में लगातार समाजवादी पार्टी में लोग शामिल हो रहे हैं इधर लखनों में भी बड़ी संख्या में लोगों ने शामिल होनी की इक्षा जताई और समय समय पर उनको पार्टी में शामिल किया गया मुझे खुशी हैस बात की कि इटावा के बहुत महत्पूर निता और इटावा के जो तमाम वर्गों को जिने आजाती के बाद जो सम्मान मिलना चाहिए था नहीं मिल पाया उनके बीच लगातार काम करते रहे दूसरे दल को मजबूती पहुचाते रहे आज हमारी पार्टी में शामिल हो रहे हैं हम अपनी तरफ से और समाजवादी पार्टी की तरफ से जितने भी लोग सामिल हो रहे हैं उनका मैं स्वागत करता हूँ बहुत बहुत बधाई देता हूँ जिसमें सबसे पहले रागवेंद गौतम जी उनका बहुत-बहुत धन्यवाद और बहुत-बहुत बधाई दे रहा हूं है लाखन सिंग जाठव खड़े होके नमस्कार करने के सब पहचान जाएंगे कीरश सिंग पाल जीतेन तोहरे जी वीरू बधोरिया पंडित राजीव चौधरी जी लख्मी चन जाठव जी राजीव बाथम जी सत्रिनायन तिवारी जी अनिल गौतम जी अजे जाठव जी सूर प्रताप सिंग पाल जी मनीश जाठव जी अखिलेश दुबे जनक कुश्वा जी लकी अंसारी जी साजिद खासाब यतेंद दोहरे जी देवेंद दोहरे जी सुबोज जाठव जी रोहेद जी अश्वनी जी संदेज भत्र पार्टी जी मुहमद इर्मरान ठाको जीतें तॉमर जी और सर्वेज गौतम जी मैं सभी साथियों का जो दूसरे दल को छोड़ करके आज समाजवादी पार्टी में शामिल हो रहे हैं मैं सभी का स्वाग करता हूँ बहुत बहुत बधाई देता हूँ और हमें उम्मीद है कि समाजवादी पार्टी का जो आंदोलन है समाजवादी पार्टी के जो करकम रहे हैं जो रास्ता डाक्टर भीम राम अमबेटकर जी ने दिखाया जो रास्ता डाक्टर राम उन्हों लुया जी ने दिखाया और तमान समाजवादी लोग उस आंदोलन को लेकर के आगे चले और नेता जी ने जो आंदोलन आगे बढ़ाया उसी आंदोलन को आगे बढ़ाने के लिए एक जो ठो रहे हैं हमारा सहयोग करने आए हैं मैं उनका बहुत बहुत हमेशा आभारी रहूंगा जहां तक इटाबा का सवाल है मैं अपने गुरु जी को देख रहा हूं सामने मुझे नहीं पता था कि गुरु जी यहां आ जाएंगे तो गुरु जी ने हमेशा आशिरवाद दिया और उस समय जब बहुत कम पढ़ाई में जानकारी थी मैं समझता हूं गुरु जी नहीं गुरु बन करके हम लोगों को पूरी सिक्षा दी जिसका परणाम आज आप दिखाई दे रहा है सामने और अगर कोई चेक करना चाहे इटाबा की भासा में तो हम से बात कर ले कि अभी इटाबा हम भूले नहीं हैं अगर आप में से कोई चाहे तो बात कर सकता है कोई अगर चाहे तो जानकारी कर ले हमारे कभी अद्देग जी जानते होंगे लवव बहुत दिनों बात आये हो लववा बहुत दिनों बात आया है तो इताबा के विकास में समाजवादी पार्टी ने कभी कमी नहीं चुड़ी होगी निता जी को मौखा मिला समाजवादीओं को मौखा मिला इताबा के विकास को नई यूँचाईयों तक लेखे गए इताबा का विकास कभी पीशे नहीं रहा जब-जब समाजवादी सरकार बनी इतावा के विकासको गती देने का काम समाजवादी लोगों ने किया है और हम तो एक योजना नहीं हमारे जितने भी हां साथी बैटे हैं वो एक-एक योजना से पर्चित होंगे एक एक विकास योजना जो इटावा में हुई है जो जमीन पर उतारी गई है उसके बारे में आप भली बाती जानते है इटावा का विकास समाजवादियों ने नहीं रुकने दिया इतावा का विकास अगर किसी ने रोका है तो बुरोधी पार्टियों ने रोका है मैं उधारण के लिए कह सकता हूँ इतावा की लाइन सफारी कभी किसी ने सोचा नहीं होगा कि ऐसी भी कोई एनिमल सफारी और लाइन सफारी बन सकती है आज नकेवल उत्तफदेश की पैचान है जिस समय इटावा के शेर उसके अंदर आ जाएंगे इटावा के बबश शेर जो बना है उनका जोन उसमें आ जाएंगे तो नकेवल उत्तफदेश बलकि देश की सबसे शांदार और सबसे अच्छी लाइन सफारी दिखाई देगी लाइन सफारी आपके सामने उधारण है इटावा से मेनपुरी जाने का रस्ता जो लोग पुराने होंगे जो लोग कभी पुराने बसों से चले होंगे वो जानते होंगे कि इटावा से मेनपुरी का रास्ता कैसा था जो लोग इटावा से मेनपुरी बस से जाते होंगे उन्हें पता होगा कि अंग्रेजों के जमाने का लोहे का एक पुल था अगर दूसी तरफ से कोई बस या गाड़ी आ जाए तो उसको रुखना पड़ता था ये समाजवादियों की देन है कि आज रुखना नहीं पड़ता है दो बस इधर से निकल जाएं दो बस इधर से आजाएं इतने चौड़े बिरिज बन गई और सड़क भी वैसी बन गई है रोजगार की देस्टी से मदर डेरी का प्लांट जो नेता जी ने शुरू किया तो समाजवादी पिछली सरकार में पूरा हो गया मेडिकल इनुवस्टी जो सेफ़े में बनकर के तयार हो गई तमाम परेटक सुबधाएं देने का काम समाजवादी सरकार में हुआ जो परेटन को बढ़ाबा दे रही है पुलिस को आदूने गाड़ी देना समाजवादी सरकार का काम है पुलिस के अदिकारियों के आवाज तक बना देना समाजवादीयों की देन है तमाम सडके हैं पुल हैं यमना नदी पर आपको याद होगा यमना पुल पर कितने नदी पर पुल बनते थे नजाने कितने पुल बने हैं यमना पर या और जगे पर अगर किसी की देन है तो समाजवादी सरकार की देन है भरतना को जाम मुक्त करने का काम भी समाजवादी पार्टी ने किया है जिले में फीड़ा सेपरेशन का काम या सबस्टेशन का काम सबसे ज़्यादा सर्विस्टेशन अगर कहीं बनाए है किसी ने तो समाजवादी सरकार ने बनाए है अब पता नहीं भारती जंता पार्टी जाने क्या कहती है कि LED उनकी देन है उन्हों ने शायद समाजवादी आवाज नहीं दिखाई देते होंगे सबसे गरीब के हैं LED पहुचाने के काम अगर किसी ने किया था तो समाजवादी सरकार में और समाजवादी पार्टी ने किया था खेलों को अब अड़ावा देने के लिए यहां से बहुत सारे खेलाडी नकेवल इटावा में खेले हैं उत तबरेश से लेकर के देश के पेमाने पे भी पहुचे हैं और उन्होंने हमारे इटावा का बहुत बड़ा नाम किया है नाम को आगे बढ़ाया है समाजवादी सरकार को जब मौका मिला तो ऐसे खेलाडियों का सम्मान करने का काम भी समाजवादी पार्टी ने किया है यश वारती से भी सम्मानत यहां के खिराड़ी हुए है जो स्टेडियम बने है इटावा में बने सैफ़ई में बने कभी-कभी यह होता था इटावा के लोग कहते थे कि सब सैफ़ई चला जा रहा है लेकिन कम से कम अब इटावा में भी स्टेडियम है और मुझे याद है जिस समय मैंने एस्ट्रो टरफ का उदगाटन किया था एक शांदर वर्ल्ल क्लास इंटरनेशनल हौकी का अगर किसी ने स्टेडियम दिया है तो नेशनल गेम के लिए समाजवादी पार्टे ने किया है और दिया है विकास भवन का ओडिटोरियम पुलिस लाइन में मीटिंग हौल जिलास पताल में नजाने कितने बैट बढ़ा दिये और जेल जेल से लेकर के नजाने कौन सी सुवधाइं दे दी है जो लोग जेल होके आये होंगे वो जानते होंगे जेलों में कितनी असुवधा है और जेल में कैसे लोग रह रहे हैं या कैदी कैसे रह रहे हैं उनको भी अगर किसी ने सुवधा दी है तो कोशिस की दी कि समाजवादी पार्टी में एक शांदार अच्छी जेल बन जाए वो जेल का भी काम अभी अधूरा पड़ा है जेल पूरी नहीं हो पाई है मैं जिस रस्ते से चल करके आया हूँ मुझे भार्थी जन्ता पार्टी का केवल एक विकास दिखाई दिया है विकास भवन में ब्लेक गिर्णाइट का पत्थर लगाना ही सबसे बड़ा विकास मुझे लगता है भार्थी जन्ता पार्टी को दिखाई दे रहा है ब्लेक ग्रेनाइड लगाना ही विकास उन्हें दिखाई दे रहा है और इटावा जब शेर है इटावा जो जिला रहा इसको जितना समाजवादी पार्टी दे सकती थी दिया है और हम इटावा के लोगों को भरुसा दिलाना चाहते हैं अपने कारकरताओं के माद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द नहीं है ये जिला इसका इतिहाद बहुत पुराना है और एक बार जब मैं सरकार में था तो पता नहीं कहां से प्रस्ताव बन करके आ गया था कि यहां की तैसील को गिरा दिया जाएगा लेकिन ये मिझे जानकारी रही हुई जब मैंने कागज पढ़े और जाकर के मैंने बहुत सी और चीज़ें की जब जानकारी की तो जो लोग पुराने होंगे जो थोड़े इतिहास के पन्नों को पलटते होंगे वो जानते होंगे कि 1857 की लड़ाई में इटावा के लोगों का बहुत योगदान राह है इटावा के लोगों ने वो होसला वो बहादुरी दिखाई थी वो एक जुटता दिखाई थी के यहां के जिलादिकारी एव एव हूम को यहां से भागना पड़ा था और आगरा में जाकर के सरन लेनी पड़ी थी जो यहां के डिस्टिक मजिस्टेट थी उन्होंने कई इमारतें बनाई थी कई बिल्डिंगें बनाई थी इतावा में वो एक तहसील भी थी कोतवाली थी स्कूल का पता नहीं और वो घर भी आजकल जिलादिकारी का है तो समाजवादी पार्टी की उस समय त्यारी हो गई थी कि 1857 में किस तरीके से अंग्रेज़ों को इतावा के लोगों ने भगाया था किस तरीके से इस जिलादिकारी के घर से भागे थे वो इतिहास को दोवारा बनाया जाए जब कभी स्तरकार को मौका मिलेगा तो यही जिलादिकारी मोहदे का आवाज बहुत अच्छा म्यूजियम में बन जाएगा जिसमें 1857 के हमारे लोगों की पैचान बनेगी जहां तक और बड़े सवाल है विकास को लेकर के मुझे कोई भारती जनता पार्टी का बड़ा विकास नहीं दिखाई दे रहा है अगर कोई विकास हुआ है तो विकास हुआ है उनका भेष्टाचार का और अन्याय का भेष्टाचार और अन्याय का सबसे ज़्यादा विकास अगर किसी सरकार में हुआ है तो वो भार्दी जंता पार्टी की सरकार में हुआ है और एक उधारण नहीं है अन्याय के नजाने कितने उधारण दिया सकते अन्याय के सबसे ज़्यादा जूटे मुगद्में लगाना सबसे ज़्यादा अन्याय होना सबसे ज़्यादा अपमानित करना कब कोई कलपना कर सकता है कि पुलिस किस तरीके से नौ साल की बेटी के साथ बिवार करेगी जो घटना हो रही ही बलातकार की छेड़ खानियों की वो अलग घटना है उत्तपदिस आगड़ों में आगे जा रहा है जो व्यवस्था की थी पुलिस को अच्छा बनाने की पुलिस को बहतर करने की वो व्यवस्थाएं तो खताम हुई है लेकिन अन्याय देखिए बताइए बुलंच शेहर में किसी ने अगर पठाके का ठेला लगा दिया कोई दुकान लगा दी तो पुलिस इस तरीके सा अपमानित करेगी ये तो एक उधारण है नजाने कितनों को अपमानित होना पड़ा इसलिए लोग भवन इसलिए नहीं बनाता कि कोई सरकार का महां बैठे और अपमानित करे अगर कोई ऐसा है जो अपमानित कर रहा है जनता को दुख दे रहा है तकलीफ दे रहा है जनता को जब मौका मिलेगा तो उस व्यक्ति को लोग भवन से बाहर कर देगी ये भी जनता की ताकत है लोग तंप में जहां तक इनकी योजना है अब पता नहीं कौन सी योजना इनकी चल रही है हमारी बहनों को समाजवारी सरकार में लेप्टॉप भी मिल जाता था और कन्या बिद्यधन भी मिल जाता था इनकी जो कन्या सुमंगला योजना है हमें नहीं लगता हमारी बहनों को दे पा रही है पता नहीं किसको दे रहे कहां जा रही है पता नहीं सौचाले कहां बने है सुनाए कि सर्टिफिकेट मिल गया थे O.D.F. का हमें तो कई जिलों की जानकारी है जहां जिलों को O.D.F. कर दिया गया जब जाँ छोई तो पता लगा कि वहां सौचाले हैं नहीं तो O.D.F. के से खुज़ित कर दिया बिजली की समस्या का आपको पता ही है जब यहां के जन्परदिनी दी सरकार के जन्परदिनी ये कहने लगें कि धान की फसल की कोई कीमत नहीं मिल ले किसान को लूठ हो रही हमें बताओ यही सरकार कहتी थी किसानों को हम इतना मदद करेंगे कि उनकी आई दोगनी हो जाएगी हम जनना चाहते हैं सरकार से कि आखिरकार किस किसान की आई दोगनी की अबने दान की फसल चली गई खतम होने वाली है बताओ आपने धान किस कीमत खरीदा है यहां जितने लोग खड़े है सब पे खेती है समने धान बेचा होगा कोई हमें बता दे क्या कीमत मिली है जो सरकारी तैथा सरकार की तरफ से मिलने का क्या किसान को मिला है उतना पैसा और फिर महगाई कितनी बढ़ गई आप बताएए डेपी खाद और डीजल की महगाई बढ़ी के नहीं बढ़ी विजली की कीमतें क्या पहुँच गई इसका कोई दोशी है तो वो भारती जंता पार्टी दोशी है इसलिए समाजवादियों की कोशिश रहेगी के लोगों को लगाता जोड़ें आज मुझे खुशी है इस बात की कि बहुजन समाजवादी पार्टी के और कॉंग्रेस के और अनितल से छोड़ करके जो समाजवादी पार्टी में शामिल हुए हमारी पार्टी की ताकत बढ़ेगी और आज जो हमारी दाई तरह बेटें बहुत सारे साथी है परचे भी हुआ है ये समाजवादी साथी बहुत महत्पूर नेता जो सामने बैठे है उनसे भी परचे हुआ है हमें उम्मीद है कि हम सम मिल करके एक साथ खड़े हो करके समाजवादी पार्टी को इटावा में बहुत एतिहासिक जीत दिलाएंगे और हमें भरुसा ही नहीं है आज हमें पूरा पता लग गया है पूरा पता लग गया है इन लोगों के आजाने से समाजवादी पार्टी में बड़ी संख्या में लोग जुड़ेंगे आपने इतावा पुले नहीं है तो ये आपके जहन में कैसे आया क्योंकि इतावा केवल लाइन सफारी देखने आता था आप लोगों को नहीं देखता था अगर लाइन सफारी अज्यक जी बाइस में चुनाव आपकी बाइस किरा रही कोई राजनिर्ति गटबंधन समाजवादी पार्टी की कोशिस रहेगी कि कई दल जो है जिन से बाचीत हो रही है या बाचीत होई है या उन्होंने कभी-कभी मदद की है छोटे दलों से तो एज़ेस्मेंट होगा लेकिन बड़े दलों से कोई गटबंधन नहीं होगा आप बिल्कुँ साफ पूछो ना आदी घुमा की क्यों पूछते हो एकदम सीदा पूछे सवाज माइक लगा गए सीदा पूछे मैंने आप से कहा मैंने लखनों में भी कहा कई प्रेस के कारकम हुए उसमें भी कहा समय समय पे लोगों ने कहा कि उस पार्टी को भी एड़्जेस्ट करेंगे जस्वन नगर उनकी सीट है समाज़ादी पार्टी ने वो सीट उनके लिए छोड़ दी है और आने वाले समय में उनके लोग मिलें सरकार बनाएं उनके नेता को कैबिनिट मंत्री भी बना देंगे और क्या अड़्जेस्मेंट चीए बहुत धन्यवाद आपका सही सवाल पूछ ली आपने क्या गोल मॉल गुमागे पूछते रहते आप इतनी हुम्रे और अन्हुम्र के साथ गोल मॉल बात कर रहते और उसके बाद वो बरकार नहीं बना पाए किस तरीके से आप देखते हैं वहाँ के रिजल्ट को महा गडवंधन को जनता ने समर्थन दिया पूरा समर्थन जनता कादन के साथ था सीटें भी लगभग जीत गए थे इतना बड़ा धोका लोग तंत्र में किसी के साथ नहीं हुआ होगा जितना धोका भाती जनता पाटी ने वहाँ के लोगों के साथ किया है और माह गडवंधन को बेमानी सहराया है यूपी उट चुनाओ में समयादी पाटी को एक सीट मिली है तो आने माले विदान सभा में क्या लगता है इस पर कोई असर पड़ेगा जितनी थी उतनी जीत गए जब चुनाओ डियेम, SP, ADM, SDM, SO सिपाई लड़ेंगे तो कौन जीतेगा भारती जनता पाटी नहीं लड़ रही थी उनकी सरकार के जितने भी अधिकारी थी वो सब चुनाओ लड़ रहे थी अधित जी आपने कहा कि बिहार चुनाओं में गड़बड़ी हुए क्या आपके पास का पाटी पास कोई ऐसे प्रमाड मिले हैं कि वहां गड़बड़ी की अशंकर लड़ेंगे कमाल है आप इतने बड़े चैनल में आप ही दिखा रहे थे कि बैलेट गरबड़ हो गया जो चुनाओं में पड़ाम आने चाहिए थे जो जनता जान रही थी जो समझ रही थी सब सर्वे फेल हो गए आप एक दिन से पहले दिन से सोचिए इतना जन समर्थन किसकी रैली में था सबसे ज़्यादा जन समर्थन महागडबंदन की रैलियों में था जितने भी देश के सर्वे थे उन सर्वेयों में एतिहासिक जीत की तरफ बताया गया लेकिन जब मशीन खुली परड़ाम आया रिजल्ट रोके गए सर्टिफिक किसी और को दे दिये गए यही तो आरोब महागडबंदन के नेताओं का है क्या यह नहीं हुआ अज़्य जी एक आखरी सवाल और मायवती बेहन जी के बारे हम कहा जाता है क्यों पाला बदल लेती हैं भी काफी कुछ पार्टी के बारे हम समाजवादी पार्टी ने कहा है कि अपने जोटे दलों के साथ तो विशार कर सकती है बड़े दलों के साथ गडवंदन नहीं निता जी 2000 बाइट ब्रामनों का विशेश आसिरवाद आपको मिलने वाला है समाजवादी पार्टी हर वर्क से समर्थन मांग रही है और हर वर्क के लोग समाजवादी पार्टी से जुट रहे हैं और मेरा सभी से अपील है और निविदन भी है कि समाजवादी पार्टी विकास के रास्ते पर और जो विकास किया उसका समर्थन करें अध्यक जी बाइस में यूपी में हैसा ना हो जो बिहार में आपने देखा उसके लिए क्या रणनीत या आप समाजवारी ये रणनीत का खुलासा नहीं करेंगे नहीं तो उन्हें जानकारी हो जाएगी समाजवारी पार्टी विकास पर तो करेंगी करेंगी काम विकास के साथ-साथ जो अन्याय हो रहा है जिस तरह का भिष्टाचाच चला उन्स सब चीजों को जनता के सामने रखेंगे और सबसे बड़ा सवाल तो यह है टावा वालो मुझे सुना है शेर यहां से कहीं और जा रहे है कहा जा रहे है शेर मैं तो सरकार से कहूंगा कि हमारे लाइन सफारी शुरू कर दें एक एनिवल सफारी एक लाइन सफारी है लाइन सफारी शुरू कर दें और जितने शेर चाहिए वो शेर ले जाओ लेकिन कम से कम लाइन सफारी तो शुरू करो यही सरकार आरोप लगाती थी अगर याद हो कि गोरकपुर के डक्टर हम सैफ़ई में ले आए हैं सैफ़ई यो इटावा पे आरोप याद कीजिए कितना आरोप लगते थे हमारे मुक्वनतिए को जानकारी नहीं है बुनेल खंड inks press रे जोड़ दिया इटावा से हमारे घर में रोप जोड़ दिया आ करके हम उन्हें धन्यवाद देंगे कम से कम उनकी जानकारी में नहीं हुआ कम से कम होतो गया कुछ कि बुंदेल खंडा करके इटावा में हमारे घर से जोड़ दिया और आखिरकार उन्हें शेर की विज़रोत हैं से पड़ी उनके पास कोई शेर नहीं है ये बात तो थावित हो गई केबल लाइन सेफारी एनिमल सेफारी नहीं खोली है वो जानते हैं कि जैसे ही लाइन सेफारी खोलेगी समाजवादी पार्टी की तारीफ लोग करेंगे वावाई होगी कि देखिए कैसा काम हुआ है और आप से अच्छा कौन जानता है आप से अच्छा कौन जानेगा कोई अगर आया होगा लाइन सेफारी और अगर आपने माइक उसके सामने लगा दिया होगा तो उसने बात खतम बिना तारीफ के नहीं की होगी यह आप सब जानते हूं यह बात तो वो जानते हैं कि एगर लाइन सेफारी खोल दिया तो इटावा के लोग पूरा बोर्ट समाज़ारी पार्टी उदे देंगे इसलिए नहीं खोलना है जानबूच करके जिस लाइन सेफारी से रेविन्यू मिलने लगे जिस सेफारी का मुनाफ़ा होने लगे ऐसे सरकार के कितने बेवाग है जो मुनाफ़े में है ये बेवाग मुनाफ़े का है तो बताइए उसमें भी धोगा कर रहे हैं लोग और इसलिए नहीं शुरू कर रहे हैं क्योंकि इसमें तारीफ समाज़वादियों की होगी कि समाजवादी ने कितना अच्छा काम किया और समाजवादी सरकार बनेगी तो जो हमारे वॉकर्स हैं या जो साइकलिस्ट हैं सुरक्षा का अच्छा इंतजाम करके सुबह अगर उसमें साइकल चलाने जाना चाहेंगे और वॉक करने जाएंगे तो समाजवादी पार्टी की सरकार उसको खोल देगी जनता के लिए बाकि शेर और जानवर पैसे से देखें और आपको पूछना जाएं सरकार से कम से कम एक आज जानवरी बढ़ा देते हूं आपर क्यों जानवर नहीं बढ़ाया मैं आप से कह रहा हूँ आप बहुत पुराने हैं भारती जनता पार्टी कोई विकास इटावा में नहीं करेगी और अगर कोई विकास हो भी रहा हुगा तो सो रोग देगी आज इटावा और आजस पास के लोग को सबसे बहतर अच्छा इलाज सेफ़ी में मिला था चार साल में बताएं कितना बज़ट दिया उन्होंने थब बज़ट काट दिया हम चार साल में अभी तक इलाज कराने सेफ़ी हॉस्पिटल में नहीं गए हैं उन्हें ये लगता है कि ये हॉस्पिटल इतना बड़ा बना है वो हमारे इलाज के लिए बना है ये गरीबों के लिए बना है जिने कहीं इलाज नहीं मिल पा रहा है वो अगर सेफ़ी जाएंगे तो उन्हें फ्री इलाज मिल जाएगा ये इंतजाम निताजी ने सैफ़ई में किया था और मुझे खुशी है इस बात की नकेवल उत्तव प्रदेश के लोग आ रहे हुआ इलाज कराने मत्तव प्रदेश के लोग आते हैं और मुझे जानकारी मिली थी कई मशीने जो चंडी गड़ में नहीं थी एक आर्मी का बहुत सीनर अधिकारी कई महीनों रह करके यहीं पर इलाज कराके गया था और अगर उसको इलाज कहीं और कराना पड़ता तो शायद वो इलाज कभी नहीं करा पता था एक आर्मी का उफसर आप जानकारी कर लेना क्या महीनों रहे वो अधिकारी के नहीं रहे और पूरा इलाज होकर के यहां से गया की नहीं गया और कोविड में इस परिशानी में जो कोविड आया सबसे आगे सबसे महतपूर भूमिका अगर किसी ने निभाई है तो वो सेफ़े के मेडिकल कॉलेज ने निभाई है जो नेताजी के जमाने से बना था और जितना नेताजी ने बनाया था उससे नहीं समाजवादी पार्टी के पिछली सरकार में बना करके तयार किया था क्योंकि लोगं की जान बच जाए अब ये सरकार चाहती नहीं है कि किसी का इलाज हो जाए और जिसको इलाज किराने अस्पताल अगर जाना पड़ जाएगा सरकारी वो दुबारा भारती जन्ता पार्डी को बोट नहीं देगा वो समाझवादी पार्डी मैंने लोगस्वा में कहा था अगर स्पीश निकालेंगे आप बहुत सारे भारती दिनता बार्टी की लोग मुस्करा आ रहे थे मैंने कहा ये हवाईजास से आया है बीमारी और कहीं ये गाउं में पहुँच गई तो कैसा होगा ये बात अलग है कि अब लोग मास्क की परवाण नी कर रहे है बीमारी की परवाण नी कर रहे है लेकिन ये सचाई नहीं है कि बीमारी खत्म हो गई है अगर दुनिया के कुछ हिस्सों में दुबारा लॉक डाउन हुआ है लोग बीमार हो रहे है तो हमें भी साथधान रहना पड़ेगा कम से कम और ये मास्क हम इसलिए भी लगा रहे हैं कि हम अपने आप को सुरच्च्च्च्च रखें और दूसरे से सुरच्च्च्च रहें और कहीं हम अगर बीमार हैं तो दूसरे को बीमारी न हो जाएगा इसलिए हम मास्क पहन रहे हैं तो कम से कम सरकार को साफ करना चाहिए कि बिमारी है कर नहीं है जब दुनिया की दूसरे इस्सों में आ रही है सरकार तो कह रही है कि नो टेस्ट नो कोविट टेस्ट करना नहीं बंद कर दिया होगा जैसे नौकरी देना बंद कर दिया वैसे टेश्ट करना बंद कर दिया है नो ने अखलेश जी मेरा सवाल है आप से आपने नौकरी की बाद कर दिया उत्तर प्रदेश में बरत्मान सरकार बैक डोर से नौकरिया दे रही है बिना बिग्यप्ती निकाले भरतिया चल रही है बीजेपी अपने चहेतों को बरती करवा रहे है लेकिन बेरोजगार की भावनाओं जो है उनको कुछला जा रहा है क्या कहेंगे आप ये 2020 में COVID आया है 2021 तक ठीक होगा और 22 में एकदम खुशाली आ जाएगी इसलिए 22 तक इंतजा करिया सब कुछ 22 में ठीक होगा उससे पहले आप उम्मीद मत करिये कुछ ठीक कर देंगी लोग 22 में सब ठीक होना है विकास के रास्ते पे चलना है और किसानों के अभी सबसे ज़्यादा अगर भला कोई करेगा तो समाजवादी सरकार 2022 में करेगी मेरा अगला सवाल है खलेज जी कैंद सरकार किसान बिल लाई पूरे देश में किसानों ने बिरोद किया किसानों की आपको दुगना करना चाह रही थी सरकार उत्तर प्रदेश में जो किसानों की बदहाली है साइद आप ने कल आप जब औरहिया से आ रहे तो मैं भी रास्ते में था आप देखते आ रहे थे सड़क के किनारे धान पड़ा हुआ है इस बदहाली को जब आपकी सरकार बनेगी तो आप इसको कैसे दूर करेंगे ये जो कानून आया है और इसके साथ साथ जो कानून बने हैं ये किसानों को बरबाद कर देगा ये जो कानून बने हैं इससे किसान बरबाद हो जाएगा और याद कीजे मैंने ये कहा था कि भारती जंता पार्टी की सरकार की तयारी है कि किसानों की खेट की मेर तोड़ दें और वहीं राजस्वा में आदिने प्रोफिसर राम गुपाल जी ने कहा था कि ये जो कानून आये ये डेथ वारंट है समाजवादी पार्टी की कोशिस थी और प्रियास शल्ला था कि किसानों को उनकी आई भी बढ़े और जो सरकार ते करती हैं MSP वो भी उन तक पहुँच जाए इसके लिए लगातार मंडियों को बहतर कर रहे थे अगर एक्सप्रेस बे के किनारे जाएंगे आप तो मैंपुरी में जितनी समाजवादी सरकार में बनी थी मंडी उतनी बनी छूट गई इसी तरह आलू के लेकर के बहुत बड़ी मंडी बन रही थी वो कन्नोज में थी वो भी उतना ही काम छूट गया लखनों में भी मंडी बन रही थी वैसी की वैसी छूट गई और यह में मंडी का सुधार क्या कर सकते थे वो भी किया इटाबा की मंडी का सुधार किया और क्या सुभिधा दे सकते हैं वो भी सुभिधा देना शुरू हो गया था लेकिन सब सुभिधाएं भारती जन्ता पार्टी ने छीनली है हम भारती जनता पार्टी के लोगों से कहना चाहते हैं और पूछना चाहते हैं आप कहते हैं कि वो दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी है उन्होंने एक मिस्ट कॉल नमबर बनाया कहा कि जिसको सदस्ट से बनना है हमारे मिस्ट कॉल करिए और सदस बन जाई ये हमारी पार्टी का हम उनसी मिस्ट कॉल पार्टी से पूछना चाहते हैं हमारा किसान किस फोन पर मिस्ट कॉल दे जिससे की उसकी आय दोगनी हो जाए और MSP मिल जाए हमें भारती जनता पार्टी वाले बताएं कि वो फोन नमर कॉन सा है जिस पर मिस्ट कॉल किसान कर दे और हम नौजवान नौकरी मांग लें उनसे मेरा सवाल आप से फिर वही है मैंने आप से ये पुछा कि अगर आप की सरकार आएगी तो किसानों को आप कैसे रात देंगे मैंने आप को बताया कि जो मंडिया बनी है और जो सुबधाएं दे सकते हैं किसानों को वो देंगे अब ये जानना चाहते हैं कि हम क्या करेंगे हम जो बोल देंगे वो भारती जन्ता पार्टी ने कर दिया तो उसका क्या करोगे तो हम आवाज उठा रहे हैं कि चीनी मिले तैयार नहीं थी चीनी मिले इस बात के लिए तैयार नहीं थी कि किसानों को जो गन्ने की है वो खीमत मिल जाए आप याद कीजिए 2016 का बजट और उससे पहले का बजट और सप्लिमेंटरी बजट उसमें किसान को पैसा देने के लिए 2000 करोड रुपेज सरकार ने दिये थे कि किसानों का गन्ने का भुकतान हो जाए तो 2000 करोड सरकार ने दिये थे उनके जो को जनरेशन था क्योंकि उससे उसको विजली बेचते सरकार से कुछ पैसा कमाते तो वो भी पैसा कहा गया था कि जिन किसानों का गन्य का भुक्तान करेंगे उसी का सरकार पेमेंट करेंगी मुझे खुशी ऐस बात की कि उस समय किसानों को भढ़ करके गन्य का मूल मिला हर साल गन्य की पैसे बढ़ाए गए 40-40 रुपय बढ़ाए گیا और गन्य का बकाया नहीं छूटे ने दिया तो इसी तरह समाजबादी सरकार बनेगी चाहें घेऊं हो, धान हो, मक्का हो, सरसों हो और दूसरा उधारण मैं देदू आपको और जो कभी-कभी घर में आप शौक से टीवी का एटाइजमेंट देख करके एडिबल ओयल खरील लेते हो, जिससे खाना बना लेते हो और कहा जाता है कि इस एडिबल ओयल के खाने से अगर पूरी बनेगी या कोई खाना बनेगा तो आप स्वस्त रहेंगे क्योंकि मैं कंपनियों के नाम नहीं बोलना चाहता हूँ वो कौन से एडिबल ओयल है क्या हमारा सरसों का तेल खराब है क्या हमारे गाउं का घी खराब है अगर हम घी को घी को बढ़ाबा दे जाएंगे और अपने खेद की पैदा हुई सरसों के तेल को बढ़ाबा दे देंगे तो हमारा किसान खुशाल हो जाएगा लेकिन भारती जनता पार्टी सब खाने का तेल विदेश से मंगा रही है आपको उमीद नहीं होगी केबल उत्तव प्रदेश में लाखों करोड का रुपया का केबल तेल आ रहा होगा एडिबल ओयल आ रहा होगा जो मल्टी नेशनल कंपनियां हमारे लोगों को खिला रही है तो दो युधारन दीए अगर समझ पाओ तो समझ जाओ आप भी बोर्ट समयादी पार्टी को देना खुशाली आएगी अखलेज जी मेरा आखरी सवाल है आपसे जब से भारती जनता पार्टी की सरकार वनी है मैलाओं पर जुल्म बढ़ गया है जबकि इन्होंने ये आस्वासन दिया था कि हम मैलाओं को सुरक्षा देंगे हातरस कांड हुआ आपने इटावा की इतिहास की बात की तो मुझे याद आया हातरस कांड हुआ हातरस कांड में भी इटावा की सीमा कुसवाह जो एड़ोकेट है जो निर्विया कांड की रहा एड़ोकेट रही है उन्होंने भी बहुत फाइट किया धरमिंदर जी भी गए थे लेकिन लोगों के मन में एक सवाल उठता रहा कि अखलेज जी यहां नहीं आए क्या कहेंगे आप हाला की यह सवाल बहुत अच्छा आपने इसलिए पूछा कि बहुत सारे लोग यह कहते थे हम हैं कहां क्यों नहीं आए और यह भी अच्छा है क्योंकि आपको यह नहीं पता है कि उस मौके पर कौन था मौके पर लड़ाई कौन लड़ रहा था जिस दिन खटना हुई मुझे खुशी है समाजवादी पार्टी के कारकरता उसके गाउं के बाहर बैट गए जाकर कि उसी रात को उसी शाम को धरना दिया मैंने अपने उस कारकरता को फोन मिलाया मैंने कहा कि आप धरना देते रहना धरना से मत हटना क्योंकि उस परिवार को न्याय दिलाना है और मुझे खुशी है हिम्मत से वो जुटे रहे उसके बाद उसी कारकरता से मैंने कहा कि अगर तुम बात करा सकते तो उसके भाई से बात कराना उसी दिन रात में जब वो बेटी गहर पहुँची है गाओं में आई है दिल्ली से उसके भाई से मेरी बात हुई और भाई ने मुझे से निवेदन किया कि आप ऐसा करिए कि मेरी बेहन की डेड बोडी मुझे दिलवा दिजे कि ये कम से कम आखरी जो कार्यक्रम होते हैं परिवारे कार्यकरम में हम कर लिया है और परिवार के लोगों को देखने और दर्शन करने का मौका मिल जाए मैंने उस भाई से कहा कि मैं एक बार कोशिश करूँगा लेकिन मैं जानता हूं यह सरकार नहीं मानेगी उसके बाद क्योंकि जिल अदिकारी का मेरे पास नमर नहीं था उस समय क्योंकि जिस जगे में था उस समय रात के डिड़ यहां पर डिड़ बज़ गया था वहां समय ठीक था मैंने डिड़ बज़े ही अपने MLC को फोन किया MLC पे जब नम्मर नहीं मिला उनका फोन नहीं उठा रात के डिड़ बजे तो मैंने नम्मर ढूंड करके DM को नम्मर मिलाया DM ने एक बार तो फोन उठाया और दूसरी बार फोन नहीं उठाया उन्होंने जब दूसरी बार फोन नहीं उठाया तो मैंने जहानबूश करके उस दिन का मैसेज किया और मैंने उस मैसेज में रात के ढ़ाई बजे मैसेज किया और मैंने कहा जो डियम के लिए मैसेज मैंने किया मैंने मैसेज किया किरपया परिवार की आखरी इक्षा का सम्मान करें अखलेश और मुझे लगता है वो मेसेज मिला था उसे लेकिन उसके बाप जूब दिल अधिकारी ने वो सम्मान उसका परिवार कर नहीं होने दिया उसके बाद जो हमारी पार्टी कर सकती थी हमारी पार्टी ने लड़ाई लड़ी ये अतुल प्रधान खड़े हैं आप पूछ लीजिए उस मौके पर सियो था इन्होंने सियो से बात कराई मेरी और मैंने सियो से कहा कि सियो तुम बहादुरी से लड़ जाना और न्याई दिलाना बेटी को लेकिन नजाने कहां का दवाब था कि उस परिवार के साथ अन्यायवाज बेटी को न्याय नहीं दिया हमें कभी कभी दुख होता है आप लोगों पर चेनल वालों पर जब समाजवादी कारकरता पहुँचे तो यही चेनल के कई लोगों की भाशा क्या थी जब समाजवादी पार्टी के कारकरता पहुंचे थे आप तुम्हारा निकाल करके दीखे वीडियो अगर और दल के लोग जाएं तो उसको आप आंदोलोन और पर्दसन कहते हैं और समाजवादी पार्टी के कारकरता जाएं उन पर लाठी और अन्यायों करते हो आप और ना जाने किस भासा का इस्तमाल करते हो जो अन्पार्लिमेंटरी लेंग्वेज है वो टीवी चैनल इस्तमाल कर रहा था वो मेरे पास रिकॉर्डिंग है ऐसा नहीं है कि रिकॉर्डिंग नहीं है पूरे देश और दुनिया ने देखा वो शब्द मैं बोल भी नहीं सकता हूँ जो समाजवादी पार्टी के करता हूँ के बारे में उस चैनल के लोगों ने कहा तो उस बेटी को न्याए दिलाने में समाजवादी पार्टी खड़ी रहेगी और हमें उम्मीद है कि उत्तव अदेश में जनता समाजवादीयों की एक बार मदद करेगी जैसे ऐसे दोसी अधिकारियों पर भी न्याए के अंदर रहकर के करवाई हो और एक बेटी का आपने उधारण दिया कल का वीडियो जिस किसी ने भी देखा होगा जो शादी सुदा लोग हैं जिनके बच्चें घर में क्या कोई कल्ब ना कर सकता है कि उसकी पिताजी को पुलिस उठा ले जाए मारती ले जाए और बेटी पुलिस की गाड़ी को मार रही हो भाग रही हो पीछे उसके बावजुदी क्या कारवाई की आपने आपने दो अधिकारी भेज़ दिया और कहा मिठाई खालो जाकर के मिठाई खिला दी लेकिन मुझे खुशी इस बात की मैंने उस बेटी का वीडियो भी सुना है जब एक पत्तकार उसे सवाल पूश रहा है क्या पुलिस ने मारा था पीठा था अपमानित किया था वो चुप होगी और कैमरी की तरफ नहीं देख रही थी इसका मतलब ये था क्या हाँ पुलिस ने उसके पिता जी के साथ अन्या किया था क्या आप सोच सकते हो कि बेटी देख रही हो पिता पिट रहा हो यह वही लोग हैं जिनके परिवार नहीं है वही लोग ऐसा कर सकते हैं और वही लोग देख सकते हैं आप क्या उम्मीद करोगे भाति जिन्ता बाटी से एक बेटी नजाने कितने हैं बेटियों के साथ अन्याय हुआ है जो सबसे अच्छी योजना थी वो भी खतम कर दी 1090 और क्या योजना बनाई 100 नंबर क्योंकि समाजवादी सरकार का है क्योंकि उन्हें नंबर बढ़ाना था 112 कर दिया क्या ये वही योजना नहीं है वही गाड़ी नहीं है क्या कभी आप सोचो क्या इन्होंने एक टायरी भी बदल दिया होगा उसका गाड़ी का टायर बदला नहीं कि वह रंग पर अपना नंबर दिखा लिया तो क्या करोगे इस सरकार पर क्या उम्मीद है और कितने नाम बदल दिये मैंने उस समय भी कह था इस देश के कई बार परधान बनती रहे अटल बहारी बाच्छपी जी उनका केवल सम्मान यहां नहीं है पूरे देश सम्मान करता है जब समाजवादी पार्डी के सरकार का बना हुआ स्टेडियम उसका नाम बदल लए थे भागवान विश्णू के नाम पर था उसका नाम बदल लए थे उस समय भी मैंने कहा जब लोग वहवन में प्रतिमा लगा रहे थे उस समय भी मैंने कहा मैंने का वो रहने वाले बठेसुर के थे कम से कम बठेसुर में आक्सपोर्ड जैसी केम्बरिज जैसी इनिवस्टी तो बना देते क्या पैसे की कमी है दिल्ली सरकार को क्या पैसे की कमी है उत्तबदेश की सरकार को सब नोट बंदी से तो पैसा खटा कर लिया है करोगे आप एक मंत्री कुछ ट्वीट कर रहे हैं हालां कि बोलना नहीं चीमन मंत्री के बारे बहुत दुखी है वो दुखी इसलिए हैं उनके बिभाग में कुछ चली नहीं रहा है उनकी चलती नहीं है उनने कई बाट टेंडर कैंसल करना पड़ता है और उस बभाग के साथ और मुख्वंत्री का ये रिष्टा पुराना है कोई नया रिष्टा नहीं है इस बिभाग का मुख्वंत्री से रिष्टा ऐसा ही होता है तो आप सोचिए इतने दुखी मंत्री हैं वो उनका सपना कुछ और था उनका सपना इतना बड़ा था और सपना देखते हैं आज कल उन्हें नीन नहीं आ रही आजकल, क्योंकि समय नहीं बचा है सरकार का, एक बार गलती से वो सपने में सोचे, कि वो इस प्रदेश के मुख्यमंतरी बन गए, और उन्होंने जानकारी की, कि मुख्यमंतरी कहां बैठते हैं, तो उन्हें पता लगा कि मुख्यमंतरी शासी भर म में बैठ गए, अपने नाम का तक्ती भी लगा ली उन्होंने, जिस कुरसी पर मुख्यमंतरी बैठते हैं, मुख्यमंतरी कुरसी भी बैठ गए, लेकिन जब असली मुख्यमंतरी ने दूसरे मुख्यमंतरी को जगा दिया, जब तक्ती फेंक दी और कुरसी पर दुबारा नहीं बैठ पाए वह आप जानते होंगे कौन है उन्हाम हम नहीं बताएंगे आप लोग बहतर समझते होंगे उनका सपना बड़ा हो हमें उम्मीद है कि उनका सपना ऐसा ही रहे क्या उनका सपना पूरा हो जाएगा नहीं सपना देखिए किसने मना किया जब तक सपने नहीं देखोगे तो बड़ा काम नहीं कर पाओगे हम तो यह कहते हैं कि सपना देखने से केवल पूरा नहीं होगा उसलिए जनेश मिजजी को याद कीजिए जितना बड़ा सपना देखो उससे जाद है संगर्स के लिए तय तो अगर वो बनना चाहें, अपना सपना पूरा करना चाहें, तो अभी भी करने को तयार हैं वहाँ लोग, करने सपना पूरा, हिम्मत तो जुठाएं, यह तो लाइव है यह चीज है यह तो लाइव है वो भी देख रहे होंगे उन तक बात पहुँच जाएगी और सरकार के लोग भी यहां बैठे होंगे LIU के लोग भी कुछ कागज में लिख रहे होंगे और अपने पतकार भी तो LIU है यह पूरा हमारी जितनी बातचीत है और जितने लोग था है सब की रिकॉर्ड़िंग करके बीजेपी को दे आएँगे एक पूरी रिकॉर्ड़िंग बीजेपी वालों को लेकिन जो बीजेपी वाले सुन रहे है आस तो हमें यहां इसलिए बैठना पड़ा कि हमारा कारेले नहीं है हमने सुनाए भारती जंटा पार्टी ने बड़ा शानदार कारेले बनाया है बताईए हम लोग पीशे रह गए अब करेंगे कुछ कारेले का अच्छा इंतजाम आने वह कोई सवाल तो नहीं बचा तुमारा यह तो पुराने पतकार है और यही नहीं नजाने कितनी बाते हम आप से कह सकते है बताईए सरकार ने कहा कि हमने लैप्टॉप में भेदवाब की आए याद कीजिए आप लोग आप तो पूरे टावा शहर में रहते होंगे अलग लग वार्ड अलग लग महले के रहने वाले लोग है यहां जो नेता बैठे है वो अलग लग कस्वे के लोग है अलग लग जगे के रहने वाले समाजवादी पार्टी ने जो लैप्टॉप दिया वो आज भी चला होगा आज भी चला है वो और हमने अपने लैप्टॉप में ऐसी सेटिंग की है कि जब भी ओन करोगे तो हम और नेता जी ही दिखाई देंगे आपको हमारी सेटिंग ठीक है कर नहीं है लेकिन अब बीजेबी की सेटिंग पकड़नी है उसके बाद चुना में अब को जीट जाएगी और जो मैंने पहले कहा अगर ये जूट से सरकार बना सकते हैं तो समाजवादी पार्टी जन्ता को भरोसा दिला के और अपने विकास को बातों को लेगा करकी और सब को जोड करके सरकार बना लेगी सेम बाबु स्याम बाबू ने आते रहेंगे और लगातार बाचीत करते रहेंगे लगातार हर जिले में इसी तरह अपनी समाजवादी सरकार के जो काम है वो याद दिलाते रहेंगे क्योंकि हमारे कारकटा जाने आप लोगों के बादाने से जनता तक बाद चाहे कि कम से कम और BJP वाले जाग जाएं कि भई कुछ काम तो कर लो तो खतम तो फिर खतम यह हमारे साथियों से निवेज आने कि आप सांती से बैठे रहो प्रेस वाले चले जाएंगे तो और जो साथियों उन्हें बुला लेंगे अंदर लेकिन आप लोग सांती से बैठे रहें मैं प्रेस के सभी लोगों का धन्यवाद देता हूँ एक बार फिर दीपावली पर बहुत बहुत शुब कामना है बहुत बहुत बधाई और बहुत धन्यवाद और इसी तरह मिलते रहेंगे नहीं मिलते रहेंगे और अभी तो जो इंतिजाम करत है करें लेकिन आने वाले समय में अछ्छा इंतिजाम रहे गा आप लोग और हम लोग जलिये बहुत धन्यवाद और कोई अखेले नहीं होगा इंटर्व्वी नहीं तो अम मर जाएंगे अरे अगले इंपिवोंगे इनलो होगी फोटो अजया आजाए आप लोगों आजाओ इसी होजाओ तो इनकी ग्रोब फोटो जाएगी बैटा ईनकी आजाओ आजाओ एक कुस्ति आटाओ एम आजाओ धिरू